नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। गोरखनाथ मंदिर में हमले से सनसनी फैल गई है। सुरक्षाकर्मी ही इस बार हमले का शिकार हो गए, जिसके बाद इस मामले की सख्ती से जांच हो रही है। अब इस हमले में आतंकी साजिश का कनेक्शन भी सामने आ रहा है। तो वहीं सुरक्षा एजेंसियों ने जांच और तेज कर दी है। इस हमले में और कितने पहलू खुलकर सामने आए हैं, देखिए इस रिपोर्ट में।
गोरखपुर के प्रतिष्ठित गोरखनाथ मंदिर परिसर में बीते रविवार को हुई घटना ने सनसनी फैला दी है। मंदिर में सुरक्षा कर्मियों पर हमले का मामला सामने आने के बाद ये घटना आतंकी साजिश भी बताई जा रही है, तो वहीं इस मामले की जांच की जा रही है। हमले का आरोपी अहमद मुर्तजा अब्बासी के जांच के लिए एसआईटी समेत कई जांच एजेंसी अलर्ट मोड पर आ चुकी हैं। शुरुआती जांच में अहमद मुर्तजा अब्बासी के तार आतंकवाद से जुड़ते दिख रहे हैं। आरोपी के पास मिले डॉक्यूमेंट से पता चला है कि इसके तार गजवातुल हिंद आतंकी संगठन से भी जुड़े हैं। ये जानकारी सामने आने के बाद मामले की गहन जांच शुरू हो चुकी है। गोरखपुर के आसपास के जिलों में छापेमारी जारी है। पुलिस के हाथ मुर्तजा के दो साथी लगे हैं, जिन्होंने उसको मंदिर के पास तक छोड़ा था। इसमें कुशीनगर के दो लोग हिरासत में लिए गए। ये दोनों आरोपियों से मुर्तजा चैट बॉक्स के जरिए बात करता था। खबरों के मुताबिक आरोपी मुर्तजा से रात भर पुलिसकर्मियों ने पूछताछ की और मुर्तजा पुलिस को गुमराह करने के लिए अपने बयानों को बार बार बदलता रहा। पूरी घटना के बारे में अगर बात करें तो गोरखपुर के प्रसिद्ध गोरखनाथ मंदिर में सुरक्षा में लगी पीएससी की बटालियन के दो जवान मंदिर के दक्षिणी गेट पर ड्यूटी पर तैनात थे। गेट को पार कर एक युवक तेजी से आया और मुख्य गेट पर तैनात सिपाही के करीब पहुंच गया और सिपाही से उसके हथियार छीनने लगा। सुरक्षाकर्मी जब तक संभलता उतने में ही हमलावर ने एक धारदार हथियार से उस पर हमला करना शुरू कर दिया। शोर सुनकर वहां खड़े एक अन्य सिपाही सुनील वहां भागते पहुंचे तो हमलावर ने उन पर भी पत्थर बरसाए। आनन फानन में सुरक्षा कर्मियों ने आरोपी को दबोच लिया। हालांकि इस मामले की असलियत क्या है इसका पता यूपीएसटी लगा रही है, लेकिन अब प्रशासन को इस घटना से सीख ले लेनी चाहिए और आगे इस प्रकार की कोई घटना न हो, इसलिए सुरक्षा एजेंसियों को भी सतर्क रहने की जरूरत है। prime TV से आरती तिवारी की रिपोर्ट।
गोरखनाथ मंदिर जो कि लोगों की आस्था से जुड़ा हुआ है, तो वहीं वो सुरक्षाकर्मी जो कि जनता की सुरक्षा के लिए लगे होते हैं, अब उन्हीं पर जब हमला हुआ है तो ये एक चर्चा का विषय बन गया है और काफी लोगों में आक्रोश भी देखने को मिल रहा है। लोगों का कहना है कि इसमें जल्द से जल्द कार्रवाई हो और जो आरोपी हैं उनको सख्त से सख्त सजा मिले। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। आप देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
आप।